कि हिस्टी में पहली बार एक दिन में 900 लोगों को अस्थाई करन करना आज के दोर में ये बहुत बड़ी बात तो आज के दिन रियल में रामराज आ गिया है इसने बड़ा खुसी का पल कभी हुआ नहीं है ना कभी होगा ेक तरफ जहां सारे लोगों को रूजगार मिल रहा है पर्मानेन और उसके बाद फीर नए रूजगार का स्रीजन का भी बेवस्ता किया गिया है तो हम लोग के लिए तो यह तिहासिक दिन है जारखन के लिए और पूरे देश के लिए देश में जहां एक तरफ लोग बेरोजगारी का मार जेल रहें वहीं दूसरी ओर टाटा मोटर्स जो है तिहास रच रहा है हम इस वक्त राजधानी राची के श्रम विबाग में खड़े हैं और हमारे इर्दिकिर जितने ये लोग दिख रहे हैं आस थाई एंप्लॉई कल तक थे लेकिन इनको जो है आज पर्मानेंट कर दिया गया है और एक दो नहीं बलके यह 900 ऐसे अनपर्मानेंट एंप्लॉई है जिनको पर्मानेंट किया गया है तो यह बहुत बड़ी उपलब्दी है आप देखें कि हमारे आसपा जितने चेहरे ये अधिकारी यहाँ पर आये थे और श्रम विबाग के जो कमिशनर है उनके बीच में आपस वारता हुई है वारता क्या कुछ हुई है क्या कुछ फैसले लिए गए हैशारी बात जो आपको समझाते हैं दादा यह तो बहुत अच्छी बात है और मतलब यह कहते हैं पटथी के बीच में यह बहुत दिनों से लोगों को इंतजार था कि यह नंबर क्या होगा टाटा मोटरस जमसित्पूर प्लांट में कुछ हमारे करमचारी है 2700 जिनकी संख्या है वह अस्थाई थे और उनको लगता था और हमारे उनियन के सभी पदादिकारी थे और आप देख रहे हों कि हजारों की संख्या में जमसित्पूर से हमारे साथी आया है तो उनके लिए आज तोफा है और उनियन के लिए तोफा यह है कि हिस्ट्री में पहली बार एक दिन में 900 लोगों को आस्थाई करन करना आज के दोर में यह बहुत बड़ी बात है आप देखते होंगों कि बहुत ऐसे प्लांट है जहां पर सौव डिर सो परमानेंट होते हैं और यह दिन में 900 की संख्या अल्डेडी पहले से वहां पर 6000 परमानेंट थे और 900 के बाद जो बचे हुए हैं 1800 लोग उनका भी नंबर अगले स किया घूए करेंगे हमारे बच्चे जो हैं करने के बाद नंको डिकलो मां मीलेगा कि उसके बाद में उननको दो रूट मिल जागा जो एज को टे जक्नी में करने क słuमा करके जाए उसकि अलावा को परमानेंट और उसके बाद फिर नए रुजगार का स्रीजन का भी ब्योस्ता गिया गिया है तो हम लोग के लिए तो यह तिहासिक दिन है जारखन के लिए और पूरे देश के लिए और बाकी इंदस्ट्री को भी संदेश टाटा मोटर्स यूनियन और प्रबंधन के द्वार के लिए गौरव का दिन है कि हमारे सभी करमचारियों के चहरे पर आज मुसकान आया है और union हमेशा परियास करेगी कि आने वाले समय में हमारे करमचारियों के चेहरे पर मुस्कान रहे धन्यवाद और आपकी पूरी टीम को भी अम्लों धन्यवाद देते हैं कि आप समय दिया हम लोग भी मैं गुरमीज सिंग्ग अधियक्स टाटर मोटुस वरकस उन्यवाद जो कल तक आस्थाई थे क्या कुछ सुधाई जो है वहाद से उनको मिलने वाली है पूरी बात बताई आस्थाई मजदूर से जब स्थाई करन में आते हैं तो उनके पुरे परिवार को मेडिकल और बहुत सबसे बड़ी खुशी की बात है कि आज तक के त्यास में एक साथ 2700 लोगों को पर्मानिंट करने का फैसला नहीं लिया गया था इसके पहले 355 तक लास हुए था हर साल लेकिन आज के समझौते में 900 प्रतिवर्ष कम्प्लीट करने तक यह सिल्चला जारी रहेगा और जैसा मह मतनी ने बताए कि नया नियोजन जो एफ्टी और डिप्लोमा के बाट डिरेक्ट पर्मानिंट बीच में टेंपरोरी पूल खतम होगा यह हम सब लोगों के लिए बहुत खुशी का दिन है इत्यासिक दिन है मैं अपने और से पुरे टाटा मोटस प्रबंदन लिबर कमिश् द्येलसी साहब और उनियन के सभी साथें को बढ़ाय दोंगये जिन्हों ने सारे बाच्चित में हमेशा युनियन का साथिया सभी बढ़ाय के पातरे हैं और आप न्यूज चैनल बादाई के पातरे हैं कि मजदूरों के संदेश को पूरे जारकंड के लोगों तक पहुचाएंगे बहुत बुद्धन्यवाद जो आस्थाई से अस्थाई हुए हैं उनसे भी हम बादचित करेंगे कौन है वो एक दो लोग आई यह आई आगे सलाकार हैं यह बहुत ही अतिहासिक चन है आप लोगों के लिए मतलब कि एक तरह से कहें खुश्यों का जो है यह एक तरह से कहें पहाड जो है बोलते हैं कि आपको दिखाना चाहते हैं कि मजदूरों का उत्साह यह बता रहा है कि आज का यह फैसला कितना आहम है और मजदूर हित में है यह सबसे बड़ी बात है जो कि इसमें जो आपको भी बताया गया जो महामंत्री और अध्यक्ष ने जो भी रखा आपके सामने तो यह पर्म सब्सक्राइब कम किया जा रहा है और उस इस्तिती में इतना बड़ा निर्ने एक साथ 900 यह यह ली पर्मनेंट करनों आस्थाई मजदूर को एक बहुत बड़ा निर्ने है और दूसरा जो एक बात था कि जब लॉट खतम हो जाएगा तो इंप्लाइमेंट को कंटिन्यू कर करने के लिए कि नहीं पुर्व की तरह जो इंप्लाइमेंट जो है वह अपर्चनीटी बना रहे हैं आप कभी भी नहीं देखेंगे पूरे इंदुस्तान के अंदर कि जहां पिता जी काम कर रहा बेटा भी वहीं काम कर रहा है यह यह प्राबधान कहीं नहीं है कि अगर पि कंटिनू रहेगा इसका निरने ये यूनियन ले पाई है तो इसके लिए सबसे ज़्यादा बधाई के पात रहें कंसिलेशन ओपिसर स्रमाइप जारकंड और उप स्रमाइप जारकंड धालबूम जो हैं उनका बहुत ही इसमें एक अहम यह रहा जो कि इस बारता को कंक्लू राज आ रहा था हम लोग भी राम राज में लेकिन हम लोग मजदूर राज लाने में मजगूल ते यहां पर और उसका फैसला आज सामने तो देखें जो आज जो आज इस एतिहासिक चंड का जो है कि साक्ची बने हैं उनमें से एक हमारे साथ हैं आस्थाई थे लेकिन अब पया अस्थाई हो गया है पर्मानेंट हो गया कितने खुश है अपने खुशी का ब्यान नहीं कर सकता है इसा खुश है कि आज हम लोग यूद्ध के महामंतरी अध्यक्ष ने ऐसा तफ़ाद दिया है जो इतिहास में इसा कभी नहीं हुआ था आज वो जो करके दिखाए हैं नौसो 222 को आजा मने पर्मामेंट कर दिये इससे बड़ा खुशी का पल कभी हुआ नहीं है ना कभी होगा लिद्ध था आपको कि कभी विश्बास था कि अब बड़े भाई आरके सिंखे पर कि वो जो काम नहीं होने अला रहता है वो काम वो करके दिखाते हैं और हम लोगों बहुत नाज और विश्बास भी है उनस पर कि वो हमेसा मजदूर के लिए खार उतरते हैं कि क्या है कि अगा क्या सुधाय मिलने वाले हैं लोगो इंपलाई अप पर्मामेंट होंगे उसके पास हम लोगों कर फास्पिटल फसलिटी मने जो पर्मामेंट को मिलती सब जो मिलेगी विलेगी और कौन है आपके साथ जो आप भी है मैडम या नम है भारती कुमारी है टा मोटर में आप आज था ही मैं 2009 में हुई थी और टाटा मोटर्स में 2006 में घुजी थी मैं तीन साल हमारी ट्रेनिंग थी और 2009 से मैं पहले मैं क्यूए में काम करती थी उसके बाद अभी पोटेक्शन में काम करती हूं तो हम लोग काफी तो में से वेट कर रहे थे कि आज बाइसीक्स है कल पर्मामेंट होंगे हर साल का यह था लेकिन भयालों का महरवानी और जरका यह से हम लोग बहुत जल्दी सब को हो गया वह बहुत अच्छी लगी क्योंकि हमेशा एक टेंशन रहता था आज बैठ जाएंगे मैंना पूरा ड्यूटी मिलेगी नहीं मिलेगे घर परिवार कैसे चलेगी तो यह सब से सारे लोग हम लोग जो सफर के आने वाले लोग यह सफर नहीं करेंगे कम से कम अपना एक निश अतना काम करती है हर समय मने कोई भी चीज जाने से तुरंद मिलते हैं फोन उठाते यह बहुत ही अच्छा एक है क्योंकि समय पर जो काम आता है वह ही अपना होता है बहुत खुश है क्या कहेंगे दादा इदर आईए क्या नाम है आपका और हम लोगों को आज चो समझोटा हुआ है बहुत बढ़िया समझोता हुआ है मतलब हम लोग आसा नहीं था उससे मिल मतलब बहुत भी बढ़िया समझोता है और इसके लिए घृवची आफ्ट माशमारी जी और हमारे परवंदन के है उनलों को हम लोग बहुत सारे अस्थाई करमी उनको बहुत बहुत बढ़ाई देते हैं और के सिंग जिन्दाबाद पर्मानेंट होने की ग्या नाम है मेरा मोहमाद इम्रान खान नाम है हमारे साथ हैं कहां रहते हैं आप जैंसे पूर टाटा मुटर में आप कब से काम कर र अभी यूनियन है प्रेजेंट में यह बहुत अच्छा काम कर रहा और यह एतिहासिक पहले हम लोगों के लिए हमारे लिए वह शब्द नहीं है जो हम बोल पाएं जो में इमोशन अपना जाहिर नहीं कर पा रहे हम इतने खुश हैं अंदर से यह बहुत अच्छा रहा बहुत और हम लोगों सदे उनके साथ हैं जी यही कहना बाच्छित के लिए देखे आज इन सभी के लिए जो है अतिहासिक छन है और एक एक जामपल आपको देना चाहेंगे कि हमारे बगल में जो है आप जाएंगे तो देखें यहाँ पर एक हैसी है जो कभी जो है कंपनियों का ब आज यह बड़ा फैसरा लिया गया है लोगों में खुशी है और यह उमीद जो है हजारों लोगों में उन लोगों में है जो नौकरी की तलास में या फिर कहें बेरोजगारी कमार जेल रहे हैं उनमें एक नहीं उमीद जरूर जगी है